हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है डॉक्टर विकास बघेल और आज मैं आपको बताऊंगा पतंजलि कंपनी की शिलाजीत रसायन वटी के बारे में, जो कि शरीर के अंदर बल और वीर्य को बढ़ाने वाली एक गोली होती है। आज मैं आपको बताऊंगा इसका इस्तेमाल शरीर पर किस तरह से किया जाता है, क्या-क्या इसके अंदर मिला हुआ है, क्या इसके फ़ायदे हैं, क्या नुकसान है, किस तरह से इसे सेवन करना चाहिए, कितनी मात्रा में इसे सेवन करना चाहिए, इस सब चीज़ की जानकारी इसी वीडियो में मिलेगी। तो चलिए दोस्तों जानते हैं शिलाजीत रसायन वटी के बारे में। सबसे पहले हम जानते हैं इसके अंदर क्या-क्या मिलाया गया है। तो दोस्तों इसमें मुख्य रूप से शुद्ध शिलाजीत, अश्वगंधा, भूमि आंवला, त्रिफला ऐसे करके बहुत सारे रसायन मिलाए जाते हैं। रसायन जो होते हैं शरीर की ताकत को बढ़ाने में काफ़ी ज़्यादा मदद करते हैं। इससे आपका शरीर पूरी तरह से भरपूर बन जाता है और शरीर में किसी प्रकार की कमी नहीं होती। यह एक रसायन वटी है, रसायन जो कि बूढ़ों लोगों के लिए भी काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद होती है। कहते हैं कि रसायन का इस्तेमाल करके बूढ़े भी जवान हो जाते हैं और अगर कोई जवान इसका इस्तेमाल करेगा तो उसके शरीर के अंदर चार गुना से भी ज़्यादा ताकत आ जाती है। सबसे ज़्यादा दम होता है शिलाजीत के अंदर, शिलाजीत से ऊपर और कोई बेहतरीन रसायन माना नहीं जाता। अगर आप रसायन का अच्छे प्रकार से इस्तेमाल करते हैं तो आपके शरीर में बहुत सारे फ़ायदे मिलते हैं। जैसे कि अगर आप इस गोली का इस्तेमाल करना शुरू करेंगे तो इससे आपके शरीर की जितनी भी नाड़ियाँ हैं पूरी तरह से खुल जाएंगी। जो वीर्य वाली नाड़ियाँ हैं वो भी अच्छी तरह से खुल जाएंगी और इससे आपकी शरीर की ताकत बढ़ेगी। अगर आप अपनी बॉडी की इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करना चाहते हैं तो इस गोली को इस्तेमाल करना चालू करें। यह आपके शरीर की ताकत को बढ़ाएगी, आपके शरीर में बल बढ़ाएगी। वात शामक इसे माना जाता है, यानी कि आपके शरीर में किसी भी प्रकार की जोड़ों से संबंधित दिक्कत नहीं होगी, शरीर में हमेशा ताकत बढ़ी रहेगी, वीर्य को बढ़ाने में काफ़ी ज़्यादा मदद करती है। इसका इस्तेमाल करना से जो भी लोगों को सपन दोष की दिक्कत होती है पूरी तरह से ख़त्म हो जाती है। अगर किसी को प्रमेह की दिक्कत है, डायबिटीज़ की दिक्कत है, वो भी पूरी तरह से ख़त्म हो जाती है। महिलाओं को जो श्वेत प्रदर की दिक्कत होती है, इन सभी में विशेष लाभ पहुंचाने में शिलाजीत रसायन वटी काफ़ी ज़्यादा फायदा देती है। लेकिन इसका मेन रोल रहता है शरीर की ताकत को बढ़ाने के लिए। अगर आप जिम करते हैं तो जिम करने वाले लोगों को भी शिलाजीत वटी खानी चाहिए। इसको खाने से शरीर के अंदर चार गुना ज़्यादा ताकत बढ़ेगी। और अगर आप अपनी लाइफ को एंजॉय करना चाहते हैं उसमें भी यह आपके शरीर की ताकत को बढ़ाती है, शारीरिक ताकत को बेहतरीन करने में यह काफ़ी ज़्यादा मदद करती है। अब हम जानते हैं इसे आपको कितनी मात्रा में खाना चाहिए और कितने दिनों तक खाना चाहिए। वैसे तो दोस्तों हर किसी का इसमें अलग-अलग मत है। जिनकी भी उम्र अठारह साल से ऊपर है और जिनका वजन लगभग पचास किलो से ऊपर है, उनके लिए रोज़ाना के तौर पर दो-दो गोली सुबह शाम गुनगुने दूध या फिर सिंपल पानी के साथ इस्तेमाल करना चालू करें। इससे आपके शरीर के अंदर बहुत ही जल्दी कांति आ जाएगी और आपकी बॉडी की एनर्जी अपने आप ही बढ़ने लगेगी। आप इसे महीने भर से लेकर दो महीने भर तक इस्तेमाल करें। अधिक मात्रा में और अधिक दिनों तक इसे इस्तेमाल करने पर पेट में दर्द होना, जी मिचलाना, उल्टी आना, सीने में दर्द होना, ऐसी दिक्कतें सामने आ सकती हैं। तो कोशिश करें कि अधिक मात्रा में इसे इस्तेमाल ना करें, सिर्फ दो दो गोली सुबह शाम दो महीने तक इस्तेमाल करें।
आज के वीडियो में दोस्तों इतना ही। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को आप लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने नए दोस्तों में ज़रूर इसे शेयर करें ताकि उन्हें भी इसके बारे में पता चल सके और वो आयुर्वेद की तरफ एक कदम बढ़ा सकें। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को मेरा नमस्कार। यहाँ तक वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।